वसीम रिजवी के खिलाफ राष्ट्रपती को बेजा ग्यापन आपको बताते चलें वसीम रिजवी द्वारा सुप्रीम कोट में कुरान की 26 सायतों को एटाये जाने की याचिका से नराज सैक्डो मुस्लिमों ने आज उपजिला दिकारी कारदले पड़ी सर में इकट्टा होते हुए अपनी गहरी नराजगी जाहिर कर उपजिला दिकारी के माध्यम से महमहीम राष्टपती को ग्यापन बेजाया जिसमें मुस्लिम समाज के लोगों ने वसीम रिजवी के खिलाब कड़ी से कड़ी कारवाई किया जाने की मांगी है अपन दिया गया है इसमें एक वसीम रिजवी साहाब है उनके द्वारा कुरान शरीफ को लेकर कुछ टिपने की गई है उसके आयतनों को लेकर तो उसके विरोध में स्थानी मुस्लिम समाज के द्वारा महा महीं राष्टपती के लाम से सम्मोदित एक यापन परस्तुत किया लिजवी जो पूर में शिया वगवोट का द्यक्ष दिया मौजूदा है शिया वगवोट का द्यक्ष रहा है तो इसका जो बयान है वो मुस्लिम भावनाओं को आहत करने वाला बयान है ये एक धर्म पे एक तरीके से कटाक्ष है और ये भारत के सभीदान के भी खिलाफ है मैं सबजता हूँ अंतरराष्टे इस तरपर भारत की धर्म रुपेक शवी खराब करने का एक गहरा शडियत है सरकार को इस पे संग्यान लेना चाहिए और इस व्यक्ति के खिलाफ एक अपराधी जैसा बरताव करते हुए इसके उपर देजपर में मुकदमें दर्ज होने चाहिए और सरकार को चाहिए कि यूए पीए के अंतरगत इस आदमी पर करवाई हो और इसके वुरुद कड़ी से कड़ी सजा कराया